नमस्कार आप सभी का, स्वागत है आप सभी का हमारे इस डिजिटल डिज़ाइन ट्यूटोरियल सीरीज़ के सेकंड ट्यूटोरियल में। पिछले ट्यूटोरियल में आपने देखा कि किस तरीके से हमने स्केचबुक को के अंदर इस तरीके से दो इलस दो तीन इलस्ट्रेशन में क्रिएट किए थे, जिसमें हमने स्टार्स बैक बैकग्राउंड कलर ये हमने मून सन और स्टार अर्थ बनाया था, इन सभी को हमने क्रिएट किया था। वीडियो के इस पार्ट में हम ये देखेंगे कि किस तरीके से हम अपने इस इलस्ट्रेशन को कंप्लीट करेंगे और एक हम इस तरीके का एक रिज़ल्ट निकालेंगे। मैं आपको एक बार वापस अपने फाइनल रिज़ल्ट दिखा देता हूँ। हमारी एंडिंग में हमारे पास कुछ इस तरीके का एक रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। तो अभी आप देख सकते हो कि हमने यहाँ पर अर्थ, सन, मून ये सब चीज़ें क्रिएट कर ली है। अभी बस हमारे पास एक बीम ऑफ लाइट लेके आनी है जो सन के होते हुए अर्थ तक जाएगी और साथ में बीच में मून आएगा। तो पहले हम इसे इस तरीके से एक सेट कर लेते हैं। पहले इलस्ट्रेशन को मैं अंडू कर देता हूँ, वापस अपने उसमें जाता हूँ और अब हम इन दोनों इन सभी को सेट कर लेते हैं। ठीक है, पहले मैं क्या कर लेता हूँ, ये हमारा सन, ये मून, ये अर्थ। अब हम इन सभी को ट्रांसफॉर्म कर करके प्लेस कर देते हैं। तो सन को पहले यहाँ पे प्लेस कर लेते हैं। अगर आपने इससे पहले हमारी जो पुरानी वीडियोस है उसको नहीं देखा तो पहले आप ये देख लीजिए कि हमने इन सभी को क्रिएट कैसे किया है। तो उसके लिए आप आ, हमारी इस प्लेलिस्ट के स्टार्टिंग के वीडियोस को चेक कर सकते हैं। ठीक है, ये आपने एक बार प्लेस कर दिया। अब आपको क्या करना है, अब मैं क्या करूँगा, एक नई लेयर ले लेता हूँ। यहाँ पे एक शेप क्रिएट कर लेते हैं हम। अब मैं ड्रॉ स्टाइल पे जाऊँगा, यहाँ पे ड्रॉ स्टाइल पे जाकर रेक्टेंगुलर सिलेक्शन है, रेक्टेंगुलर सिलेक्शन लेके इस तरीके से एक शेप ले लेता हूँ। ठीक है, एक बार आप चेक कर लीजिए ब्रश कौन सा आपने चूज़ किया। अभी ग्लो ब्रश चूज़ किया तो मुझे क्या करना है, ग्लो ब्रश की इस्तेमाल नहीं करना है, मैं यहाँ पर इस फाउंटेन पेन का इस्तेमाल करता हूँ। तो वापस से एक बार वापस शेप क्रिएट कर लेता हूँ इस तरीके का और सॉलिड फिल में जाकर इसमें कलर फिल कर देते हैं। ठीक है, अभी हम इसमें वाइट कलर फिल कर लेते हैं पहले। अब मैं क्या करता हूँ, इस पर मैं इसको ट्रांसफॉर्म करके इसके साथ अलाइन कर दूंगा कि जहाँ पे मेरा अर्थ, सन और ये सब एक अलाइन एक लाइन पे आए। यहाँ पे मैं इसका डिस्टॉर्ट का इस्तेमाल कर रहा हूँ ऊपर पे। ठीक है, हो जाने के बाद टिक पे क्लिक कर दीजिए। इस लेयर को आप सन और अर्थ के लेयर के नीचे लेके आ जाइए, मतलब सन के लेयर के नीचे लेके आ जाइए। और मैं इसकी क्या करूँगा, थोड़ी सी ओपेसिटी कम कर लेता हूँ। ओपेसिटी कम करता हूँ तो अब आपको यहाँ पे दिखने लग जाता है कि कितना आपको यहाँ पे ट्रांसफॉर्म करने की ज़रूरत है। तो मैं क्या करूँगा, वापस ट्रांसफॉर्म पे जाऊँगा, उसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं अपने हिसाब से। टिक पे क्लिक करूँगा, लेफ्ट साइड जाऊँगा, अर्थ पे भी इसी तरीके से इसे ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं। और टिक पे क्लिक कर देता हूँ। इस तरीके से सन की हमारे पास रे आ गई है। तो मैं थोड़ा सा ऊपर लगा दूंगा।
ठीक है, तो इस तरीके से हमने ये क्रिएट कर लिया। मैं एक बार एक और चीज़ चेक कर लेता हूँ। हाँ, ये हमारी मून की लेयर है। अब एक काम कीजिए, अभी आपको वो पार्ट क्रिएट करना है जिसमें आपका शेडो रीजन आएगा यहाँ पे। तो जो हमारा सन है, अर्थ है, मून है, इन सब के ऊपर शेडोज हमें क्रिएट करनी है। तो मैं प्लस लेयर पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर एक शेडो क्रिएट कर लेते हैं। ठीक है, तो क्या कर लेता हूँ मैं, पहले यहाँ पे ब्रश ले लेता हूँ और हम एक आ, मैं ब्लैक कलर ले लेता हूँ यहाँ पे। और आ, मैं क्या करूँगा, यहाँ पे हमें एक सिलेक्शन बनाना है जिसके अंदर मेरा अर्थ हो। तो अर्थ के ऊपर पहले मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे जाऊँगा, सिलेक्शन पे जाऊँगा। सिलेक्शन पे जाकर मैजिक वॉन्ड को आपको सेलेक्ट करना है, तो इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। और जब भी आप सेलेक्ट करोगे तो आप देख सकते हो कि एक टाइम पे एक ही कलर को सेलेक्ट कर रहा है। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, इसको ऐड करना होगा। तो ऐड करने के लिए यहाँ पे जाओ, जो थर्ड टूल है उस ऑप्शन के थर्ड ऑप्शन पे जाना है और फिर यहाँ पे ऐड का ऑप्शन है। तो अब आप जो भी चीज़ को ऐड करते जाओगे तो वो ऐड इसमें ऑटोमेटिकली हो जाएगा। ठीक है, इतना काफ़ी है। हाँ, अब मुझे क्या करना है, ब्रश पे जाना है और यहाँ पर जाकर एक शेप क्रिएट करना है। शेप मैं क्रिएट करूँगा इस वाली लेयर पे। हाँ, ब्रश पे ऑन कर देते हैं, कलर ऑन कर देते, साइज़ बढ़ा देता हूँ, ओपेसिटी ठीक कर देता हूँ। ठीक है, अब हम इसमें क्या करेंगे, ठीक है, अब स्टार्ट हो गया कलर करना। तो एक जिस एरिया पे आपका ये शेप नहीं है वहाँ पे आपको इस तरीके से एक स्ट्रोक मारना है। इसके अंदर इस तरीके से कलर फिल कर दीजिए। आप चाहो तो यहाँ पे डायरेक्ट बकेट का इस्तेमाल कर सकते हो। मैं इसे उंगलियों से फिल कर रहा हूँ इसे। आप सिलेक्शन क्रिएट करो, इसके अंदर कलर फिल कर देते हैं। साइज़ बड़ा कर देता हूँ थोड़ा सा ताकि अच्छे से जल्दी जल्दी फिल हो जाए। ठीक, अभी हमने ये ब्लैक का एक रीजन यहाँ पे क्रिएट कर दिया। मैं क्या करूँगा, इस लेयर को मैं डुप्लीकेट कर लेते हैं एक बार। ठीक है, अब मैं क्या करूँगा इसको, हाँ अब हम क्या करेंगे, इसकी ओपेसिटी को थोड़ा कम कर लेता हूँ मैं। लेयर पे क्लिक करूँगा, ओपेसिटी थोड़ी कम कर लेते हैं। ये हमारा अर्थ का डार्कर रीजन आ गया। तो मैं क्या करूँगा, इसकी थोड़ी सी ओपेसिटी बढ़ा देते हैं। ठीक है, अब हमें ये देखना है कि जो हमारी लाइट है ये भी सिर्फ यहीं तक आए जहाँ तक हमने इस पर ये क्रिएट किया है। तो मैं क्या करूँगा, लेयर पे जाऊँगा, जो लाइट वाली लेयर लेयर है इस पर मैं थोड़ा सा इरेजर की मदद से बस थोड़ा ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं।
अब मैं इरेज़र की मदद से जहाँ जहाँ पे मुझे नहीं चाहिए मैं वहाँ पर इसे हटा देता हूँ। ठीक है, तो अब आप देख सकते हो जो हमारी रे ऑफ लाइट जहाँ पे पड़ रही है वहाँ पे एरिया थोड़ा सा इसका ये थोड़ा ज़्यादा है, थोड़ा सा हमारा इरेज़र ख़राब हो गया। अगर आपको इसको सही से इरेज करना है तो एक और तरीका है हमारे पास, मैं लेयर पे जाऊँगा, इस लेयर पे जाऊँगा और यहाँ पे से सिलेक्शन पे जाकर इसे सेलेक्ट कर देते हैं। ठीक है, अब आपको क्या करना है, अब आप इस पे जाना है, लेयर आपको ऑन करनी है, जो आपको एरिया रिमूव करना है। अब यहाँ पे आ जाइए और इरेज़र की मदद से सिर्फ इतने ही पार्ट को इरेज कीजिए। उसे सेलेक्ट करते हैं, अब आपका सिर्फ उतना ही पार्ट इरेज होगा। ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी कम कर लेते हैं, अब इसको हम डीसेलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो अब आप देख सकते हो कि एक हमारा लाइटर रीजन है, एक डार्कर रीजन है, हमारा अर्थ है, मून है और हमारा ये आ चुका है। अब मुझे मैंने जो डुप्लीकेट लेयर क्रिएट की थी इसको मैं एक बार और मून के ऊपर लेके आ जाता हूँ। मून के ऊपर लाने के लिए मैं इसको क्लिक करके रखता हूँ और फिर ऊपर ड्रैग करके लेके आ जाता हूँ। फिर आपको इसको ट्रांसफॉर्म करना है, मून के ऊपर फिट करना है, ओपेसिटी को कम करना है। तो इस तरीके से आपने शेडो मून के ऊपर भी क्रिएट कर दी है। अब हमने मून और अर्थ के ऊपर शेडो तो क्रिएट कर ली है। अब मैं क्या करूँगा, अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर मुझे एक्लिप्स को दिखाना है। तो एक्लिप्स को दिखाने के लिए मैं क्या करूँगा, एक नई लेयर ले लेते हैं, लाइट की लेयर है, इसके ऊपर ही एक नई लेयर ले लेता हूँ। फाइल पे जाऊँगा, ड्रॉ स्टाइल पे जाऊँगा, वापस से एक हमें इस तरीके का स्ट्रक्चर क्रिएट करना है। सॉरी, अभी इरेजर सेलेक्ट किया मैंने। जब भी आप ये करो तो आपको ध्यान रखना है कि आप कौन सा टूल एक्टिवेट करके रखा है आपने।
ठीक है, एक बार ये करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है, फिल पे जाना है और इस पर क्लिक करके फिल कलर फिल कर देना है इसके ऊपर। फिर मैं ट्रांसफॉर्म करूँगा और इसको इसके साथ अलाइन कर दीजिए। ठीक है, यहाँ पे करने के बाद अब इस पर टिक कर देता हूँ। फिर एक बार से वापस से ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करके डिस्टॉर्ट थोड़ा कर लेते हैं ताकि ये थोड़ा सा ऐसे। अब आपको क्या करना है, सिर्फ इसको पकड़िए और ओपेसिटी को कम कर दीजिए। अब आप देख सकते हो कि इसको आपको आ, कैसे एडजस्ट करना है। अब आप ओपेसिटी कम करोगे तो आपको ज़्यादा विजिबल होगा कि चीज़ें कैसी है। मैं वहाँ पे ट्रांसफॉर्म पे जाऊँगा, ट्रांसफॉर्म पे जाके थोड़ा सा इसको इसके क्लोज लेके आ जाता हूँ और टिक पे क्लिक कर देते हैं। ठीक है, अभी आप देख सकते हो कि हमारा यहाँ पे अर्थ पे शेडो रीजन बन बनने लग गया। अब आप देख सकते हो कि हमारी जो रे ऑफ लाइट आ रही थी उसे ब्लॉक कर रहा है हमारा मून और उसके कारण हमारे यहाँ पे एक शेडो बन रही है। अब मैं क्या काम करूँगा, इस लेयर को भी डुप्लीकेट कर लेते हैं, इसको ट्रांसफॉर्म करके एक कंसंट्रेशन पॉइंट बना देते हैं यहाँ पे, ताकि पॉइंट यहाँ पे ऐसा दिखे कि यहाँ पर हमारा, ताकि जो भी आप वो एक हमारा जो फुल मून और फुल एक्लिप्स हमें जो दिखाना है वो हम कहाँ पे दिखाना चाह रहे हैं, उसके लिए हमें इन सारे पॉइंट्स को एक उसमें लेके आना पड़ेगा। तो ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करके मैं इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ। अब हमारे ये डिसाइड हो चुका है कि कौन से वाले पार्ट पे हमारा फुल एक्लिप्स आएगा और कौन से वाले पार्ट पे टोटल एक्लिप्स आएगा, कौन से वाले पार्ट पे पार्शियल एक्लिप्स आएगा। तो मैं अंडू कर लेता हूँ, एक बार फाइनल सेट कर लेते हैं इसे, टिक पे क्लिक कर देते हैं। अब आप देख सकते हो कि हमारा ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सब सारी चीज़ें सामने आ रही है। अब बस हमें क्या करना है, इसे गैलरी पे जाके मैं एक बार सेव कर लेता हूँ। अभी आप देख सकते हो कि काफ़ी हमारा सिमिलर आ चुका है। अब आप देख सकते हो इन दोनों इलस्ट्रेशन में क्या बच गया है। अभी हमें टोटल एक्लिप्स और पार्शियल एक्लिप्स के ये लगाने हैं और एक अर्थ मून के रोटेशन के लिए हमें एक ऑर्बिट बनाना है इसके लिए। ठीक है, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मून के ऊपर एक नई लेयर ले लेते हैं हम, फिर इसके ऊपर ले लेते हैं एक नई लेयर और यहाँ पे जाकर मैं ड्रॉ स्टाइल में जाकर एक ओवल ले लेता हूँ। यहाँ पे कलर चेंज कर लेते हैं हम, ग्रीन कलर ले लेते हैं ताकि ज़्यादा हाईलाइट हो जाए। तो इस तरीके का एक शेप क्रिएट कर लेता हूँ। फिर आपको क्या करना है, बस ट्रांसफॉर्म कीजिए, जहाँ पर आपको उसको प्लेस करना है प्लेस कीजिए, जैसा प्लेस करना है आपको वैसा प्लेस कीजिए।
ठीक है, एक बार क्रिएट करने के बाद टिक पे क्लिक कर दीजिए। और अब आपको क्या करना है, इसको मैं नीचे लेके आ जाता हूँ, मून की लेयर से नीचे। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इस पर हम देख सकते हैं इलस्ट्रेशन में हमने जो क्रिएट किया था उसमें थोड़ा बहुत डैश, एक ऐसे डॉटेड लाइंस थी, मतलब डैश डैश करके था। तो मैं यहाँ पे इरेजर, हार्ड इरेजर लेता हूँ और इस तरीके से इरेजर की थोड़ी सी ब्रश का साइज़ बढ़ा देता हूँ। हाँ ये ठीक है, इस तरीके से डैशेस मारना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, अब आप देख सकते हो कि हमारा इलस्ट्रेशन काफ़ी काफ़ी सेम लगने लग गया है। अब हमारा क्या बचा है, बस इसको मैं एक बार पहले स्क्रीन पे फिट कर लेता हूँ। फाइल पे जाकर मैं गैलरी में जाकर सेव गैलरी कर लेते हैं। और अब बार बार ऐसे सेव करते रहिए ताकि आपका फाइल अगर कहीं भी क्रैश हो जाए ऐप वगैरह या हैंग हो जाए तो मोबाइल फ़ोन, तो आप इसे ईज़िली आप वापस एक्सेस कर पाओगे। ठीक है, हमने इतना क्रिएट कर लिया। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जितने भी टेक्स्ट वगैरह हैं, एरोज वगैरह, वो सब क्रिएट कर लेता हूँ। तो पहले टेक्स्ट कर लेता हूँ मैं सारे जितने भी प्लैनेट्स और सन है इन सब का नेम सही कर लेता हूँ मैं। पहले सन नाम से सेव कर लेता हूँ। एक बार मैं आपको वापस दिखा देता हूँ। अगर हम आपको कोई भी टेक्स्ट लेना है तो आप यहाँ पे टूल्स पे जाइए और यहाँ पे टी पे जो आपका टेक्स्ट का ऑप्शन है उस पर आप क्लिक कर दीजिए, तो टेक्स्ट का ऑप्शन आपका एनेबल हो जाएगा। अब मैं सन लिख लेता हूँ, ट्रांसफॉर्म वगैरह कर लीजिए इसे, जहाँ आपको सेट करना है वहाँ सेट कर लीजिए और टिक पे क्लिक कर दीजिए। फिर आप वापस टेक्स्ट लेंगे, मून लिखेंगे इसी तरीके से, ट्रांसफॉर्म वगैरह कीजिए, सेट वगैरह कीजिए जहाँ पे आपको लगाना है और टिक पे क्लिक कर दीजिए। ओह सॉरी, हमारा ये फ्लिप हो गया। अब हम वापस जाएंगे टेक्स्ट पे, अर्थ लिखेंगे। अगर आपका कभी ऐसा हो जाए कि ट्रांसफॉर्म ना हो रहा तो आपको यहाँ पे जाना है, टूल्स पे जाना है, ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करना है और अब आप इसको जहाँ ट्रांसफॉर्म करके लगाना चाहते हो वहाँ पे लगा सकते हो। टिक कीजिए, फिर वापस जाइए। अब हमें यहाँ पे क्या लिखना है, सॉरी ट्रांसफॉर्म पे नहीं जाना, हमें टूल ट्राई टेक्स्ट पे जाना है। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा सोलर एक्लिप्स और टिक पे क्लिक कर देते हैं। अब ट्रांसफॉर्म करके इसको मैं यहाँ पर प्लेस कर देता हूँ, टिक पे क्लिक कर देते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमने ये क्रिएट कर लिया। अभी आपको क्या करना है, अब हम यहाँ पे टोटल एंड पार्शियल एक्लिप्स लिखना है। तो टोटल पार्शियल एक्लिप्स लिखना है तो उसके लिए क्या करूँगा, वापस टेक्स्ट पे जाऊँगा और यहाँ पे टोटल एक्लिप्स लिख लूँगा।
ट्रांसफॉर्म कीजिए इसे, यहाँ पे लगा दीजिए। यहाँ पे जाऊँगा फिर वापस टेक्स्ट लूँगा, यहाँ पे जाइए, इसे लगाइए, टिक पे क्लिक कर दीजिए। ठीक है, अभी हमने ये क्रिएट कर लिया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे पॉइंट करने के लिए हमें एरोस क्रिएट करने हैं। तो एरोस क्रिएट करने के लिए मैं क्या करूँगा, सबसे ऊपर जाऊँगा, सन से ऊपर एक नई लेयर ले लेते हैं और यहाँ पर हम ड्रॉ स्टाइल पे जाकर हाँ, इस तरीके से रेक्टेंगल का इस्तेमाल करूँगा मैं। कलर वाइट चूज़ कर लीजिए और एक इस तरीके का रेक्टेंगल में बना लूँगा। फिर इसके अंदर बकेट से फिल पे जाऊँगा, बकेट से कलर फिल कर देते हैं, टिक करते हैं और अब मैं इसको ट्रांसफॉर्म करके अपने हिसाब से थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेता हूँ। ठीक, ये हो जाने के बाद अब क्या करना है, लेयर पे जाना है, एक नई लेयर लेनी है और ड्रॉ स्टाइल पे जाकर ऐसे का एक ट्रायंगल बना लीजिए बस, ताकि इसके अंदर आप फिर बकेट से कलर फिल कर दीजिए। टिक पे क्लिक करता हूँ, लेयर पैनल ऑन करते हैं और यहाँ से इसे ट्रांसफॉर्म करके इसके सर पे ऐसे प्लेस कर देते हैं। अगर आपको थोड़ा बहुत चेंजेस करना है तो ट्रांसफॉर्म में जाके इस पे जाकर थोड़ा बहुत इसे एडजस्ट कर सकते हो। ठीक, अब आपका एरो ठीक दिख रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, इसके जो पीछे का हेड है इसको मैं थोड़ा सा ट्रांसफॉर्म करके पतला कर लेता हूँ। तो पहले तो जूम कर लेते हैं, इस पर ट्रांसफॉर्म करेंगे, थोड़ा सा पतला कर लेते हैं, इसको यहाँ पे प्लेस कर लेते हैं। लेयर पे जाएंगे, इस पे जाएंगे, ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं, थोड़ा छोटा कर लेते हैं। ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, इन दोनों को मर्ज कर लेता हूँ, इसको मैं ट्रांसफॉर्म करके, ठीक है, अब सही है। अब मैं क्या करूँगा, टोटल एक्लिप्स पार्शियल एक्लिप्स पे इसे पॉइंट कर दूंगा। एक काम करते हैं, इसका दो डुप्लीकेट बना लेते हैं, एक ले रही है, एक ले रही है। अब नीचे वाली लेयर को टोटल एक्लिप्स कहाँ पे है, आप इसे वहाँ पे पॉइंट करके दिखा दीजिए। तो ये आपका टोटल एक्लिप्स है, टिक कर लेते हैं। अब पार्शियल एक्लिप्स के लिए दूसरा एरो यूज़ कीजिए, ट्रांसफॉर्म जाके टिक कर देते हैं। तो अब हमने ये दोनों चीज़ें पॉइंट कर दी। अब आप थोड़ा सा टेक्स्ट के हिसाब से अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। यहाँ पे हमारी नेमिंग का ऑप्शन नहीं है, नहीं तो हम पर्टिकुलर उस ऑब्जेक्ट को उठाकर हम चेक कर सकते थे। मतलब अगर हमने रीनेम करके ऑप्शन लगा रखा है तो हम उसको इजीली देख सकते थे, लेकिन यहाँ पे कोई नेमिंग का ऑप्शन नहीं है, तो हमें यहाँ पे आई बटन का इस्तेमाल करना पड़ रहा है, जो कि ये है आपकी स्क्रीन पे जो आई आप देख रहे हो, इस पर आप जब टैप करोगे तो पार्शियल मतलब ये ऑन ऑफ करके आपको देखने को मिलेगा।
तो ठीक है, इस तरीके से हम इस, इस टोटल इलस्ट्रेशन को कंप्लीट करते हैं। ठीक है, इस वीडियो के लिए इतना ही। हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि किस तरीके से हम इन वीडियोस को हम अपने एस, इनके एसेट्स निकाल कर एक दूसरा सॉफ्टवेयर है वी एन वीडियो एडिटर में जाकर एक शॉर्ट सा एनिमेशन वीडियो क्रिएट करते हैं। ठीक है, इस वीडियो के लिए इतना ही। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जो आप हमारे साथ इस ट्यूटोरियल में जुड़े। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन पे एक ईमेल मिल जाएगा जिसमें आप हमें अपने क्वेश्चंस या अपने वर्क जो भी आप शेयर करना चाहते हैं वो भेज सकते हैं। धन्यवाद।